नमस्कार, आज हम पढ़ेंगे connection of DC motor. DC motor के कनेक्शन समझेंगे। कनेक्शन क्या होते हैं, इससे पहले सब अपने यह समझते हैं कि डीसी मोटर की ज़रूरत क्यों पड़ी। आप सब जानते हैं कि डीसी मोटर की तरह ही एक एसी मोटर भी होती है जो एसी सप्लाई पर चलती है। तो इंडस्ट्रीज़ के अंदर अपने सारी एसी मोटर्स यूज़ कर सकते हैं, तो डीसी की ज़रूरत क्यों पड़ती है? जब सप्लाई अपने पास एसी की है, ट्रांसमिशन लाइन के द्वारा जो सप्लाई आती है वो एसी ही आती है, तो फिर अपने डीसी की ज़रूरत क्यों पड़ी या डीसी मोटर क्यों लगाते हैं? तो इसका एक रीज़न है कि जब कभी भी स्पीड वेरिएशन की ज़रूरत पड़ती है, गति परिवर्तन की ज़रूरत पड़ती है, तो वहाँ पे अपने को डीसी मोटर लगाने की आवश्यकता पड़ती है। जैसे कि एक स्क्वायरल केज मोटर होती है, उस मोटर का स्पीड वेरिएशन अपने इतना नहीं कर सकते जितना कि एक डीसी मोटर का कर सकते हैं। डीसी मोटर को आप ज़ीरो आरपीएम से लेकर के फुल आरपीएम तक दोनों दिशाओं में, क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज फुल वेरिएशन अपने इसमें दे सकते हैं। तो इतना सारा जो है वेरिएशन अपने इस मोटर में कर सकते हैं, तो इसलिए डीसी मोटर को भी इंडस्ट्रीज़ के अंदर लगाया जाता है। एक यही विशेष उपयोग डीसी मोटर का होने के कारण डीसी मोटर का उपयोग अपने करते हैं। आइए पहले कनेक्शन समझते हैं। डीसी मोटर नाम से पता चल रहा है, डीसी मतलब डीसी सप्लाई से काम करेगी। तो अपने जो भी सप्लाई आ रही है उस सप्लाई को एक रेक्टिफायर के द्वारा डीसी में कन्वर्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे अपने डीसी एक डीसी सप्लाई आ गई। पहले मैं क्या क्या इक्विपमेंट लग रहे हैं जो बताता हूँ। सबसे पहले एक आईसीडीपी स्विच लगाया जो कि सप्लाई को ऑफ करने की जब भी ज़रूरत पड़ती है तो अपने इसको ऑफ कर सकते हैं। इसी के अंदर फ्यूज़ भी इनबिल्ड होते हैं, ठीक है। उसके बाद में एक इंडिकेटर लगा रखा है जो कि अपनी सप्लाई की उपस्थिति को दर्शाता है या सप्लाई की उपस्थिति बताएगा। उसके बाद में एक वोल्टमीटर बता रखा है जो अपने डीसी सप्लाई के कितना वोल्ट अपने आ रहे हैं वो बताएगा। तो डीसी वोल्टमीटर अपना एमसी टाइप का वोल्टमीटर यहाँ पे लगा रखा है। तो डीसी पे जो भी अपने यूज़ करेंगे सारे एमसी टाइप के मीटर्स ही यूज़ करेंगे। आगे तो देखेंगे अपना एक एमीटर लगा रखा है मेन सप्लाई के ऊपर जो कि अपने दिखाएगा कि मोटर कितनी करंट अपने ले रही है। एक थ्री पॉइंट स्टार्टर लगा रखा है जिसके अंदर तीन पॉइंट है, एल, एफ और ए। एल का मतलब लाइन से जोड़ रखा है, एफ का मतलब फील्ड से, मोटर की फील्ड वाइंडिंग से, और ए का मतलब जो है वो मोटर के आर्मेचर वाइंडिंग से जोड़ रखा है। उसके बाद में एक रियोस्टेट लगा रखा है जो कि स्पीड वेरिएशन के लिए अपने इसका उपयोग करेंगे। और ये आगे एक डीसी शंट मोटर जोड़ रखी है। शंट मोटर का मतलब आप समझ गए होंगे, इस मोटर में दो प्रकार की वाइंडिंग होती है, एक आर्मेचर वाइंडिंग और एक फील्ड वाइंडिंग। आर्मेचर वाइंडिंग को कंप्यूटर के द्वारा जो है उसको सप्लाई दी जाती है। तो यहाँ पे आर्मेचर वाइंडिंग के दो पॉइंट ए और डबल ए, ये आर्मेचर वाइंडिंग के दो पॉइंट है, और फील्ड वाइंडिंग के दो पॉइंट एफ और डबल एफ, ये फील्ड वाइंडिंग के दो पॉइंट हैं। अब अब अपने को यदि शंट मोटर बनानी है तो आपको पता है शंट का मतलब होता है आर्मेचर वाइंडिंग और फील्ड वाइंडिंग दोनों पैरेलल जुड़ी हुई है। तो पैरेलल जोड़ने के लिए एक टर्मिनल को अपने कॉमन करेंगे तो डबल ए और डबल एफ को अपनों ने एक वायर के द्वारा शॉर्ट कर रखा है, जोड़ रखा है, और उसी पे अपनों ने जो सप्लाई का नेगेटिव वाला वायर आ रहा है वो अपनों ने दे रखा है। आप यहाँ से देख सकते हैं सप्लाई का पॉजिटिव नेगेटिव दो सप्लाई आ रही है, सप्लाई से जो वायर आ रहा है वो सीधा वायर अपनों ने यहाँ पे कॉमन वाले पॉइंट के ऊपर जोड़ रखा है। अब अपने पॉजिटिव वाले वायर की बात करेंगे तो पॉजिटिव वाला जो वायर आ रहा है वो देखिए एक एमीटर से होता हुआ सीधा कहाँ जा रहा है, एक एल पॉइंट पे जा रहा है, जो कि स्टार्टर के एल पॉइंट पे जा रहा है, मतलब लाइन वाले पॉइंट पे। अब थ्री पॉइंट स्टार्टर है तो दो पॉइंट और एफ और ए, तो यहाँ से दो पॉइंट बाहर निकलेंगे, ठीक है। अब अंदर किस प्रकार से बाहर निकलते हैं, जो रियोस्टेट लगा रखे वो अपने जब थ्री पॉइंट स्टार्टर समझेंगे तो उसमें और अच्छी तरह से समझ में आएगा आपको। तो अब यहाँ पे एफ पॉइंट बाहर निकल रहा है तो सीधा उसको जोड़ देते हैं अपने एफ पर, और एक ए वाला पॉइंट निकल रहा है तो एक ए मीटर से होता हुआ एक रियोस्टेट लगा के ए में दे दिया। अब अपने जब भी अपना मोटर यहाँ से स्टार्ट करेंगे, चालू करेंगे, जैसे M C M C B या आई सी डी स्विच को इसको आई सी डी पी स्विच को ऑन करेंगे, ऑन करने में सप्लाई जाएगी, इंडिकेशन इंडिकेटर बता देगा कि आपकी सप्लाई ऑन हो गई है, वोल्ट मीटर में रीडिंग बता देगा कि इतना वोल्ट सप्लाई आ रही है। उसके बाद ए मीटर अभी कोई रीडिंग नहीं बताएगा क्योंकि अपने स्टार्टर के द्वारा मोटर को स्टार्ट नहीं करा। जैसे ही अपने स्टार्टर का जो थ्री पॉइंट स्टार्टर है इसके हैंडल को जैसे अपने आगे बढ़ाएंगे तो एक वन स्टेट पर लेकर आएंगे तो मोटर धीरे धीरे घूमना स्टार्ट हो जाएगी। जैसे उसको लास्ट वाला पॉइंट पर ले जाएंगे तो मोटर अपने पूरे आरपीएम पे घूमना शुरू कर देगी या पूरे आरपीएम पे घूमेगी। तब अपना ये वाले जो एमीटर है ये करंट बताएगा कि मोटर कितनी करंट ले रही है। अब आगे की बात करते हैं, जब अपने को स्पीड में वेरिएशन लाना है तो क्या कर सकते हैं, ठीक है ना। तो या यूँ बोल सकते हैं स्पीड कंट्रोल करनी तो क्या कर सकते हैं। तो ये अभी जो अपनों ने लगा रखा है आ, एक आर्मेचर वाइंडिंग के अंदर एक रियोस्टेट अपनों ने जोड़ रखा है। तो स्पीड वेरिएशन के डीसी मोटर में भी कुछ जो है अलग अलग मेथड्स आते हैं। तो अभी एक अलग प्रकार का मेथड ये अपना है आर्मेचर कंट्रोल मेथड, मतलब कि डीसी मोटर के आर्मेचर वाइंडिंग के सीरीज में अपनों ने एक रियोस्टेट जोड़ रखा है। अब जैसे ही अपने मोटर शुरू होगी, पहले चीज़ समझ लें कि इस मोटर के अंदर या इस मेथड के अंदर मोटर की स्पीड फुल स्पीड से स्पीड को कम कर सकते हैं, फुल स्पीड स्पीड बढ़ नहीं सकती। यदि अपने को फुल स्पीड से स्पीड को और बढ़ाना है तो अपने को ये जो रियोस्टेट है वो फील्ड के सीरीज में लगाना पड़ेगा। आप फील्ड के सीरीज में लगाएंगे तो मोटर की स्पीड सामान्य गति से बढ़ेगी और आर्मेचर के सीरीज में लगाओगे तो सामान्य गति से कम होगी। तो अभी जो मेथड पढ़ रहे हैं उसमें सामान्य गति से मोटर की स्पीड कम होगी। तो यहाँ पे रियोस्टेट की वैल्यू जैसे जैसे रेजिस्टेंस बढ़ा हुआ रहेगा, मतलब रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा सर्किट में जुड़ा हुआ है तो मोटर बिल्कुल धीरे घूमेगी, जैसे जैसे रेजिस्टेंस कम होगा वैसे मोटर की स्पीड आपके बढ़ जाएगी। और यदि आपको मोटर की डायरेक्शन चेंज करनी है तो डायरेक्शन चेंज करने के लिए किसी भी वाइंडिंग के, या तो आर्मेचर वाइंडिंग या फील्ड वाइंडिंग, दोनों से एक वाइंडिंग के दोनों टर्मिनल को आपस में बदल दें। अगर ऐसा करते हैं तो आपके जो है मोटर की दिशा चेंज हो जाएगी। जैसे मान लो आर्मेचर वाइंडिंग, तो यहाँ पे ये डबल एफ ए मान लो अपने को चेंज करना है तो क्या करेंगे कि यहाँ पे ये एफ ए लग रहा है और डबल एफ यहाँ है, तो इस ये वाला सिरा यहाँ लग जाएगा, ये वाला सिरा यहाँ लग जाएगा, या ए जो आर्मेचर वाइंडिंग उसका चेंज कर लीजिए। तो इन दोनों में जो है कैसे भी एक वाइंडिंग को चेंज करते हैं अपने तो मोटर की दिशा चेंज होती है, मोटर की जो घूमने की दिशा है, घूमने की दिशा है वो आपकी चेंज हो जाएगी। तो इस प्रकार से जो है अपने एक डीसी मोटर का कनेक्शन और कनेक्शन के बाद में जो है उसका स्पीड वेरिएशन कैसे देते हैं और इसकी डायरेक्शन कैसे चेंज करते हैं, वो चीज़ अपनों ने समझी। अब आगे अपने इसको एक मोटर के द्वारा समझते हैं, मोटर के द्वारा समझते हैं कि किस प्रकार से मोटर की स्पीड चेंज होती है। आइए देखते हैं। देखिए ये डीसी शंट मोटर है और 2.5 किलोवाट की 220 वोल्ट जो है डीसी सप्लाई पे ऑपरेट हो रही है। तो यहाँ पे अपनों ने जो है एक ब्रिज रेक्टिफायर लगा के एसी को डीसी में कन्वर्ट करके इस मोटर को चला रहे हैं। यह पूरा इस मोटर का पैनल है। डीसी शंट मोटर के अंदर दो टर्म, दो वाइंडिंग, दो वाइंडिंग के चार terminal, A double A armature winding, F और डबल एफ जो है फील्ड वाइंडिंग के टर्मिनल हो गए। एक आईसीटी, आईसीडीपी स्विच है, इसी के अंदर फ्यूज़ भी इनबिल्ड है, वोल्ट मीटर मेन सप्लाई के ऊपर दिखा रखा है, इंडिकेटर है ये अपना, एमीटर मेन करंट को दिखा रहा है और एक फील्ड करंट को दिखा रहा है। ये अपना थ्री पॉइंट स्टार्टर है और ये अपना एक रियोस्टेट लग रहा है जो स्पीड को वेरिएशन करता है। ये इसके जो कनेक्शन है सेम अभी अपना जो डायग्राम देखा था उस डायग्राम के अकॉर्डिंग कनेक्शन है। और इसमें जो सप्लाई आ रही है अपनी वो वहाँ पे एक रेक्टिफायर लगा के अपनों ने डीसी में कन्वर्ट कर रखा है, ऐसे सप्लाई को डीसी में चेंज कर रखा है। तो अपनी डीसी सप्लाई अपने को यहाँ पे डीसी सप्लाई मिल रही है, एक पॉजिटिव टर्मिनल एक नेगेटिव टर्मिनल, 230 वोल्ट डीसी यहाँ पे इनपुट में अपनों ने लगा रखी है। ठीक है, तो अब अपने इसको मोटर को समझते हैं या स्टार्ट करके समझते हैं किस प्रकार से स्पीड वेरिएशन होता है, और आगे ये भी समझेंगे कि इसकी जो है रोटेशन जो घूर्णन गति की जो दिशा है वो किस प्रकार से अपना चेंज कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने जो है एक आईसीडीपी स्विच को ऑन किया, आप देखेंगे वोल्टेज बता दिया इसने 220 वोल्ट है, इंडिकेटर के अंदर भी अपने को सप्लाई मिल गई है। अब अपने को जो है यहाँ पे अपने देखेंगे कि स्पीड को मैं स्टार्ट से स्टार्ट कर रहा हूँ, जैसे मैंने मोटर को स्टार्ट करा तो देखिए आप धीरे धीरे मोटर घूमना शुरू हो गई अपनी, ठीक है ना। तो इस प्रकार से अपनों ने मोटर को स्टार्ट को स्टार्ट कर दिया है। अब अपने मेन चीज़ ये समझनी है कि घूर्णन पहले सबसे पहले स्पीड में वेरिएशन किस प्रकार से अपने ला सकते हैं या जो है गति परिवर्तन किस प्रकार से कर सकते हैं। तो आपने देखा होगा कनेक्शन के अकॉर्डिंग अपने समझे था कि जो एक रियोस्टेट है वो इस मोटर के आर्मेचर वाइंडिंग के सीरीज में अपनों ने जोड़ रखा है। तो जब इसमें वेरिएशन करेंगे तो रेजिस्टेंस को जो है बढ़ाएंगे तो गति कम होगी और रेजिस्टेंस कम करेंगे तो गति बढ़ेगी। मतलब अभी जो रेजिस्टेंस बढ़ा हुआ है अब इसको मैं कम कर रहा हूँ, रेजिस्टेंस कम कर रहा हूँ तो स्पीड मोटर की स्पीड बढ़ेगी। आप देख सकते हैं मोटर की स्पीड बढ़ रही है।
ये मोटर भी फुल आरपीएम पे घूम रही है, आप देख सकते हैं इसको। मैंने रेजिस्टेंस बिल्कुल सर्किट से जो है इसको बाहर कर दिया है। अब जैसे वापस मैं रेजिस्टेंस को बढ़ा रहा हूँ तो मोटर की स्पीड आप ध्यान दें, मोटर की स्पीड कम हो रही है वापस, ठीक है ना। तो इस प्रकार से जो है अपने मोटर की स्पीड को भी कम कर सकते हैं। ये मोटर की स्पीड कम हो गई, वापस बढ़ाएंगे तो इस प्रकार से मोटर की स्पीड को बढ़ा सकते हैं, या फुल मोटर की स्पीड हो गई। तो कुल कुल मिला के ये है कि जब भी अपने को मोटर की स्पीड या कहीं भी स्पीड परिवर्तन की ज़रूरत होती है तो वहाँ पे अपने डीसी मोटर का उपयोग करते हैं। और अब अपने बात करेंगे आगे कि मोटर के डायरेक्शन कैसे चेंज करेंगे और उसमें भी जो है आ, किस प्रकार से जो है ये चेंज गति परिवर्तन होगा। तो अभी आप देखेंगे इसको कि क्लॉकवाइज दिशा में अपनी मोटर घूम रही है, ठीक है ना। तो अभी मैं इसको ऑफ कर रहा हूँ, ये मैंने ऑफ किया है, पूरा पैनल अभी बंद हो गया है। अब मैं इसके किसी भी आर्मेचर वाइंडिंग या फील्ड वाइंडिंग किन्हीं भी दो टर्मिनल को आपस में चेंज करूंगा और चेंज करने पे मोटर की दिशा चेंज होगी। तो यहाँ पे मैं आर्मेचर वाइंडिंग के टर्मिनल को आपस में चेंज कर देता हूँ एक बार, ठीक है। तो ये ए और डबल ए का जो पॉइंट है, इन पॉइंट को मैंने खोला और इसको मैंने आपस में इंटरचेंज किया। इंटरचेंज करने पे जो आर्मेचर वाइंडिंग का फ्लक्स जो है वो फील्ड वाइंडिंग से थोड़ी उल्टी दिशा में फ्लक्स बनाएगा, तो उस कंडीशन में मोटर भी अपनी उल्टी घूमेगी, ठीक है। वापस मैंने as it is supply on करी, सप्लाई ऑन कर अपना आप देखेंगे कि जो है मोटर अपनी बिल्कुल उल्टी दिशा में घूमने लग गई। आप देख सकते हैं कि बिल्कुल मोटर जो है अपनी एंटी क्लॉकवाइज दिशा में घूम रही है। अब आप इसमें भी परिवर्तन करना हो स्पीड, तो स्पीड वेरिएशन अपना करना हो तो ये देखेंगे आप कि मोटर की स्पीड पूरी बढ़ गई है। आप देख सकते हैं इसमें उल्टी एंटी क्लॉकवाइज दिशा में भी मोटर अपनी घूम रही है। तो इस प्रकार से जो अपने डीसी मोटर के कनेक्शन और स्पीड वेरिएशन और घूर्णन दिशा परिवर्तन भी अपने आसानी से कर सकते हैं। और इन्हीं एडवांटेज के कारण, इन्हीं की जो इनके फीचर्स हैं, इसी के कारण, इसी गुण के कारण इस मोटर का अपने इंडस्ट्रीज़ के अंदर ज़्यादा उपयोग जो है करते हैं। अब मोटर को वापस बंद कर देते हैं। तो जैसे अपने मोटर को बंद करा तो मोटर अपनी बंद हो गई। तो इस प्रकार से अपने इस पूरी जो है डीसी मोटर के कनेक्शन और इनको समझ सकते हैं। धन्यवाद।